दोस्तों लोग सभा चुनाव के बाद जैसा कि आप सभी को पता है कि विपच्छ लगातार EVM को लेकर के चुनाव आयोग और BJP के उपर हमलावार रहा है और हमेशा से EVM में गड़बडी को लेकर के आरोप लगाता रहा है लेकिन इसका असर ना तो चुनाव आयोग के उपर कोई पड़ा है ना फिर इसका आसर जो है BJP के उपर पड़ा है लेकिन आज मैं आपको ब्रेकिंग खबर बता रहा है दोस्तों BJP की तरफ से यह कुबूल कर लिया गया है कि हाँ EVM में गलती हो सकती है आखिर यह पूबरा मामला है क्या दोस्तों वह हम आपको आगे बताए लेकिन उससे पहले आप से एक छोटी से रिक्वेस्स करना चाहते हैं अगर आपको लगता है कि हमारे देश में EVM से चुनाव ना हो और EVM में गड़बड़ी हो सकती है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंडे का निशान जरूर दबाए दोस्तो आपको बताना चाहता हूँ बहुत सारी भी पच्छी पाटियों के ऐसे नेता हैं जिन्नों EVM के खिलाफ प्रोटेस्ट भी गया है लेकिन उसका कोई अच्छा खासा असर चुनाव आयों के उपर देखने को नहीं मिला लेकिन अब BJP की तरफ से भी ये चीज़ एक को पता है तीखे हमलों के बारे में जाना जाता है और काफी उनके बयानों से वो विवाद में भी रहते हैं लेकिन इस बार उन्होंने का अच्छी बात कही है जो कि EVM को लेकर रखे है जोस्तो आपको बताना चाहते हैं उन्होंने कहा कि मैंने तो पहले ही EVM को लेकर सुप को इवियम में गढ़बड़ी हो सकती है लेकिन सुप्रीम कोट ने मेरी बात को यानि की ज़धा गंभीरता से नहीं लिया वही आपको बताँ कि व्यard嘛 mese facts wv नतीजे आए एक महिना हो गया है लेकिन विपच्छ एवियम पर आज भी सवाल खड़ा कर रहा है। चुनावायोग पर पड़ता है तो हमारे देशे एवियम को बैन होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है।